हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवानी है and welcome to my channel. आज मैं आपको सोशल डिस्टेंसिंग के रुटीन को थोड़ा मज़दार बताने की एक बात बताने आए हूँ. इस टाइम जब हम सब घर पे बैठे हैं, तो हमारा एंवार्मेंट धीरे धीरे रिपेर हो रहा है. आजकल अगर आप टेरेस पे जाओगे, तो आपको आस्मान एकदम क्लियर दिखाई देगा. आप असानी से तारे देख सकते हैं. और यह कोइंसिटेंसी है कि इसी टाइम जब आस्मान इतना साफ है, एक बहुत इंपॉर्टन सेलेस्टियल इवेंट हो रहा है. इसमें इस टाइम, मार्स, जुपिटर, साटन और मून एक साथ एक लाइन में आने वाले हैं. और यह इवेंट पूरे एप्रिल चलेगा. यह प्रक्रिया आप असानी से देख सकते हैं. इसको देखने के दो तरीके हैं. पहला, या तो आप सुबह सारे पांच बजे उठ जाएए और आस्मान में देखिए. यह मुझसे तो नहीं हो पाता. इसलिए मैं आपको एक दूसरा तरीका, जो कि बहुत आसान है और बहुत एजुकेशनल है बताने आई हूँ. क्योंकि मैं एक प्लानेटेरियम में जाके अभी नहीं देख सकती है इवेंट और मुझे इस पेस में बहुत इंट्रेस्ट है, तो मैंने एक स्टार गेजिंग आप यानि एक वो आप जिससे आप आस्मान में जितने भी आपजेक्ट्स हैं, उन सब को आसानी से देख और प पता चला है, चलिए अब जरा च्छत पर चलते हैं ताकि आपको मैं बता सकूँ कि इस आपको कैसे यूज़ करते हैं, अब आपको अपने प्ले स्टोर पर जाना है, और एक आप डाउनलोड करनी है, जिसका नाम है स्काई व्यूज़, यह एक स्टार गेजिंग आप है, यह उगमेंटेड रियालिटी यूज़ करती है, इसमें मागनिटिक सेंसर हैं, जो कि आपको करेंट लोकेशन के हिसाब से स्टार्स का प्लेस्पेंट आपकी घर के आस पास कैसा है, वो बताता है, तो आप इसमें अपना करेंट लोकेशन दे दे और तुरंथ ही यह आपको सारे स्टार्स दिखाने लगेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं बस आसमान में पॉइंट कर रही हूँ और यह मुझे बता रहा है कि कौन से स्टार्स और कौन से ऐसमान में प्रेसेंट है जो अभी आसमान में प्रेसेंट है मैं किसी पे स्टार पे क्लिक करके, कि देख सकते हूँ कि वो क्या है, उसका नाम क्या है Woah, अब हम जिसके लिए छट पे आये हैं, वो काम कर लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं ये तीनो प्लानेट्स अभी एक लाइन में हैं मैं इन पर point कर रही हूँ तो ये मुझे बता रहे हैं कि ये कौन-कौन से प्लानेट्स हैं Saturn आगे वाला Jupiter है और ये Mars और आप देख सकते हैं कैसे ये तीनों एक ही लाइन में एक साथ आ रहे हैं और अगर मैं भी मून को देखना चाहूं, मून कहाँ पर है मैं फोन को थोड़ा सा रोटेट कर रहे हूं, ये मून है तो आप देखिए मून भी सेमी लाइन पर आ रहा है और ये साथ में Hubble Telescope है, जो कि सारे planets पे नज़र रखता है, ये Mercury है आगे, और ये I think Sun है, हाँ ये Sun है, इस तरह से आप देख सकते हैं कि कैसे इतना सुन्दर event जो भी हो रहा है, मैं बहुत आसानी से अपने आप में देख पा रही हूँ, ये आप बहुत educational है, आप इसमें अपने बच्चों को सिखा सकते हैं कहां पे कौन से planets हैं, कैसे कैसे वो space में placed हैं और उनके नाम क्या है, और ये बहुत ही अच्छा practical तरीका है उनको सिखाने का, जैसे ये International Space Station है, ये भी मुझे दिख रहा है इस आप में, कहां पे है satellites, बहुत सुन्दर आप है, अगर आपको stargazing पसंद है, तो आप तुरंत ये app डाउनलोड करो, और सारे space के सारे planets का आप लुफत उठा सकते हैं, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, तो तुरंत इसको like करें, आपका हर एक like मेरे लिए बहुत important है, और आप comment से मुझे ये आपका और दिस अद्भुत इवेंट का experience कैसा रहा, थांक यू